कि नमस्कार आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि IVF यानि की test to baby प्रक्रिया को करने में कितना समय लगता है IVF की पूरी प्रक्रिया कितने समय में complete होगी वह बहुत सारे medical condition पे डिपेंड करता है आप किस वजह से IVF करा रहे हैं आपको कोई additional treatment कराना है आपकी बच्चेदानी कैसी है इन सारे factors पे डिपेंड करता है on an average normally IVF cycle 3-4 steps में किया जाता है सबसे पहले आपकी कुछ routine जाचे होती है उसके बाद आपके एक बढ़ाने की प्रक्रिया जिसको हम ovarian stimulation कहते हैं वो सबसे पहला step होता है इसमें period के second या third day से आपको कुछ दवाईयां दिये जाती है hormonal injections दिये जाते हैं जिससे आपका एक ग्रो करता है और उसकी monitoring के जाती है on an average इस पूरे प्रक्रिया में 10 दिन का समय लगता है किसी का एक से दो दिन पहले भी प्रिपैर हो जाता है किसी का एक से दो दिन जाधा लगता है second step आता है एक retrieval का जिसे हम open pickup कहते हैं इस प्रक्रिया में half an hour का समय लगता है जिसमें थुई देर के लिए आपको sedate करके हम एक्स को retrieve करते हैं एक्स निकालने के बाद आपके हस्बेंड के सीमें से sperm को prepare करते हैं और इंड्रो बनाने की प्रक्रिया सटार्ट होती है आप उस दिन घर जा सकते हैं इसके बाद आपको four to five days के बाद हम इंड्रो स्टेटस के लिए बिलाते हैं जिसमें आपका इंड्रो स्टेटस डिसकास क करते हैं कि हमें बोसी साइक्ल में डालना है मतलव ब्रेश इंभ्र do taci या आपको रेस्ट देके हमें लोको प्रीज करना है अगर आपका इंभ्रो liqu mb्रेश इंद्ट ट्रांसफर हो रहा है यानि उसी समय हमने डिसाइड कि Exercии foreign इम्रो ट्रांसफर करना है तो इम्रो ट्रांसफर करने के 15 डेस के बाद हम प्रेगनेंसी करने के लिए बुलाते हैं यानि आपकी IVF साइकल पूरे वन मंथ में कम्प्लीट हो जाती है लेकिन अगर आपकी कुछ मेडिकल कंडिशन्स है यानि कि अगर आपका यूटरस बहुत है ये उसकी परत अच्छी नहीं है तो हम इम्रो को फ्रीज करते हैं और आपकी यूटरस को प्रिपैर करके फिर एक महीने के बाद या दो महीने के बाद इम्रो ट्रांसफर करते हैं उस कंडिशन में आपका IVF का प्रोसेस दो से तीन महीने में कम्प्लीट हो जाता है धन्यबाद